अवक्षेपण अभिक्रिया और द्विविस्थापन अभिक्रिया एक साथ एक ही उदाहरण से, two in one, tenth science. अवक्षेपण अभिक्रिया क्या है? अवक्षेपण अभिक्रिया में जिस अभिक्रिया में अवक्षेप का निर्माण होता है उसे हम कहते हैं अवक्षेपण अभिक्रिया। तो जिस किसी भी अभिक्रिया में अवक्षेप का निर्माण हो उसे हम कहेंगे अवक्षेपण अभिक्रिया। जैसे यहां देखिए, ये बेरियम क्लोराइड है, इस बेरियम क्लोराइड का हमने सॉल्यूशन लिया है, जली विलयन, बेरियम क्लोराइड का सॉल्यूशन लिया है और उसमें कॉपर सल्फेट के सॉल्यूशन को ऐड किया है, B A C L two barium chloride, C U S O four copper sulphate. तो बेरियम क्लोराइड के सॉल्यूशन में कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन ऐड किया तो हमें बेरियम सल्फेट के सफेद अवक्षेप प्राप्त होते हैं। ये देखिए बी एस ओ फोर, ये सॉलिड, तो ये सफेद अवक्षेप प्राप्त होते हैं, होते हैं और कॉपर क्लोराइड का सॉल्यूशन भी हमें प्राप्त हो जाता है। तो इस तरीके से ये अवक्षेप हमें मिले हैं, तो हम इसे कहेंगे कि अवक्षेपण अभिक्रिया है। क्या किया हमने, बेरियम क्लोराइड के सॉल्यूशन में या जलीय विलयन में कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन ऐड किया तो हमें बेरियम सल्फेट के सफ़ेद अवक्षेप प्राप्त हुए और कॉपर क्लोराइड का हमें सॉल्यूशन मिला। तो इस तरीके से यहाँ ये हमें अवक्षेप प्राप्त हुए हैं। अब अवक्षेप एक्चुअली क्या है कि ये श्वेत रंग का एक ठोस पदार्थ का निर्माण होता है जो जल में अविलेय होता है, तो हम इसे अवक्षेप कहते हैं। तो ये बेरियम सल्फेट का हमें अवक्षेप मिला। अब टू इन वन क्या है? टू इन वन ये है कि ये द्विविस्थापन अभिक्रिया का भी एग्जाम्पल है, है ना। अब द्विविस्थापन अभिक्रिया का एग्जाम्पल कैसे है कि द्विविस्थापन अभिक्रिया क्या होती है? वे अभिक्रिया है जिसमें अभिकारकों के बीच आयनों का आदान प्रदान होता है, ठीक है, एक्सचेंज ऑफ आयंस होता है, तो उसको द्विविस्थापन अभिक्रिया कहते हैं। तो यहाँ देख लीजिए आप, ये आपके अभिकारक है, देखिए ये क्या रिएक्शंस को मैंने डबल यहाँ पे लिखा है, देखिए आप इसको। तो यहाँ दो यौगिक हैं, एक बेरियम क्लोराइड और एक कॉपर सल्फेट, ठीक है, और ये क्रिया कर रहे हैं, ठीक है, इनके जलीय विलयन है, इनकी क्रिया हुई और क्रिया होकर क्या हुआ, इनमें आयनों का एक्सचेंज हुआ। देखिए आयनों का एक्सचेंज देखिए आप कि ये कॉपर इस बेरियम की जगह लग गया है और बेरियम जो है वो कॉपर की जगह लग गया। देखिए तो ये B A C L two plus C U S O four, तो ये हो गया बी एस ओ फोर। देखिए बी ए यहाँ लग गया और सी यू यहाँ लग गया, तो B S O four plus C U C L two मतलब बेरियम सल्फेट और कॉपर क्लोराइड बन गया। तो देखिए अब एक्सचेंज ऑफ आयंस, देखिए ये मैंने यहाँ इसको रेड से बताया, देखिए रेड यहाँ आ गया, इसको मैंने ये एक अलग कलर दिया है, है ना, वॉयलेट दिया है, तो ये यहाँ आ गया। तो इस तरीके से हम देख रहे हैं कि ये एक्सचेंज ऑफ आयंस हुआ, तो आयनों का आदान प्रदान होता है तो द्विविस्थापन अभिक्रिया, तो ये आयनों के आदान प्रदान से संबंधित और अवक्षेपण अभिक्रिया दोनों का ये एग्जाम्पल बन सकता है। धन्यवाद।